साहिब गंज के नगर थाना चेतर के अलसी रोट महले में मंगलवार की सुबह तीन बच्चे कुल चार लोग वितुत तार की चपेट में आ गए तार की चपेट में आये सभी लोगों को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भरती कराये गया है इनमें से एक बच्चे की हालत बेहत गंभीर बताई जा रही है प्रतेक्ष दर्शियों के अनुसार अलसी रोट महले में संचालित बैटरी हाउस नामक दुकान में बोल से गय विदुत्तार की चपेट में तीन बच्चे जिनका नाम है मुहमद सहबान नौ वर्सिया, मुहमद अनस चार वर्सिया और आस्मा खातून तीन वर्सिया उस समय आगे जब वे वहाँ खेड रहे थे विदुत्तार की चपेट में बच्चों को आता देख मौके पर मौझूद उसी मुहले के मुहमद आस्थ जिनकी वर्स 28 वर्स है ने उस सभी को बचाने का प्रयास किया पर बचाते हुए भी वो इस तार की चपेट में आ गये बाद में अन लोगों के सहयोग से किसी तरह आनन फानन में उन्चारों को विदुत्तार से मुक्त गरा कर इलाज के लिए सदर अस्पताल में भरती कराया गया जहां एक बच्चे की हाले जादा गंबीर बताई जा रही है विदुत्त सर्फ गात की चपेट में आये लोगों का इलाज कर रहे सदर अस्पताल के डियस डॉक्टर मोहन पास्वान ने बताया कि सभी को इलाज के लिए भरती करा दिया गया है उपलफ संसाधन के अनुसार बहतर चिकिस्सा सुविधा प्रदान की वही मोहले के कुछ लोगों ने इसके लिए विदुत विभा को दोशी मानते हुए कारवाई करने की भी मांग की है एक बचाने वाले सारून के क्या स्थिति है उनकी भी स्थिति है करेंट लगा है वाइटल और ठीक है लेकिन वेट इन वाच में हम रखेंगे तबीन पर चुछ होगी तबीन पर चुछ होगी एक और काटन काटन से बिजली का सवजी और रेफर किया गया है वो पहले का पे कितना बच्चा था तीन बच्चा कितना क्या क्या एक रिंखु भी था यह बड़ा था चार कितना एच का सब होगा लगो यह 10 बरस कि 10 बारा बरस का होगा 10 बारा एच अच्छे अपने राजिस जूड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले